मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शुक्रवार देर रात सीएमओ में एक बैठक की और बैठक में निर्णय लिया कि 30 मार्च तक राजस्थान के सभी कोचिंग संस्थान, मॉल, थिएटर, स्कूल, कॉलेज बंद रखे जाएंगे।
Delhi World Public School, India's number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
यह आदेश पारित होने के बाद प्रदेश में इसके असर भी हमको दिखाई दे रहे हैं और कोरोना वायरस से बचाव के लिए कहीं ना कहीं एक बड़ा फैसला साबित हो सकता है। लेकिन अजमेर के अंदर कोचिंग संस्थान बच्चों की पढ़ाई को किस तरीके से जारी रख रहे हैं, उसके लिए हम इस वक्त आए हैं IPA coaching institute. IPA coaching institute बच्चों की पढ़ाई को कोचिंग संस्थान बंद करने के बावजूद भी जारी रख रहा है। किस तरीके से जारी रख रहा है, ये जानने के लिए हम IPA कोचिंग संस्थान के डायरेक्टर से ही बात कर लेते हैं। सर, सबसे पहले ये बताइए कि कोरोना वायरस से इतना बड़ा फैसला लिया गया, आपके संस्थान को भी क्या 30 मार्च तक बंद रखा गया है और बच्चों की क्लासेस किस तरीके से जारी रखने की तैयारी आप लोगों ने की है?
हमने तीस मार्च तक एहतियातन तौर पे हमने इंस्टीट्यूट को बंद रखा है। बट हम ये भी जानते हैं कि जब बच्चा आता है और ये जो एग्ज़ाम है उसके लिए वो उसके करियर के लिए कितना इम्पोर्टेंट है। तो हम लोगों ने पिछले तीन से पाँच दिन में हमारी पूरी टीम इसको एनालाइज कर रही थी वर्ल्ड लेवल पे कि इसका कितना इम्पैक्ट हो रहा है। और चाइना में जब एटी थाउजेंड लोग इससे इम्पैक्ट हुए हैं डेवलप्ड कंट्री में, तो वी वर ऑल्सो एक्सपेक्टिंग कि इंडिया में भी इसका इम्पैक्ट बहुत हैवी होगा। तो हमारी टीम पिछले चार से पाँच दिन कंटिन्यू काम कर रही थी और हमने एक प्रोटोटाइप, बीटा टाइप एक ऐप डेवलप की है जो हम बच्चों को लिंक के द्वारा प्रोवाइड करेंगे। और हमारे संस्थान के ही नहीं बल्कि अगर बच्चा हिंदुस्तान में किसी भी संस्थान में पढ़ रहा है तो वो उस ऐप के द्वारा फ्री में लेक्चर देख सकता है। क्योंकि आज अपन लोग एजुकेटेड और थोड़े बड़े लोग हैं, समझ सकते हैं, बट अगर बच्चे के स्तर पे अगर अपन जाके देखें तो आज की डेट में उसको सिर्फ अपना करियर दिखाई देगा। वो ये नहीं सोचेगा कि यार इस वायरस के उस पर इम्पैक्ट क्या हो सकते हैं, क्या है क्या नहीं है। वो ये सोचेगा कि यार वो कैसे ना कैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट पहुंचे और उसके चार से पाँच नंबर या एक परसेंट दो परसेंट जिस लेवल का भारत में कंपटीशन है उसके बढ़ें। तो हमने इस ऐप का निर्माण इसी वजह से किया है कि बच्चे को घर बैठे मुफ्त ये कक्षाएं दी जाएंगी तीस मार्च तक। अगर तीस मार्च के बाद अगर इसको कैरी फॉरवर्ड किया जाता है, क्योंकि ये अभी एक एहतियातन तौर पे लिया गया है, कल को सरकार ये आगे निर्णय लेती है कि अगले दस दिन या पंद्रह दिन हमें और थोड़ा सा और एहतियातन तौर पे बंद रखना चाहिए, तो हम सरकार का इसमें समर्थन करेंगे और हम अगले पंद्रह दिन भी, मतलब जब तक सरकार इसको एक्सटेंड करेगी, हम फ्री में ये कक्षाएं देंगे। ये कक्षाएं ना कि ना ये सिर्फ इस करंट टेंथ ट्वेल्थ और अलग-अलग एग्ज़ामों के लिए अवेलेबल होंगी, बल्कि इस समय एक नए बैचेस भी शुरुआत होते हैं अगले साल के लिए।
तो हम ना कि सिर्फ करंट बैच के लिए बल्कि अगले साल के लिए जो नए बैचेस चालू होने वाले हैं उनको भी हम फ्री में ये कक्षाएं देंगे, ताकि वो घर में बैठें और अपना बचाव करें इस भारी वायरस से जिसका संक्रमण बड़ी आसानी से होता है।
इस ऐप का नाम क्या है और क्या ये कोई भी डाउनलोड कर कर पढ़ सकता है, देख सकता है, क्लासेस अपनी जारी रख सकता है, क्या नाम है इसका?
ये ऐप अपने इंस्टीट्यूट के नाम से ही बनाई है हमने और ऐप का नाम IPA है और इसका लिंक हम लोग दे रहे हैं। तो कोई भी बच्चा गूगल पे हमारा इंस्टीट्यूट का नाम डाले और नंबर पे हमें मैसेज करे, हम उसको ये लिंक दे देंगे। प्लस हम लोग YouTube पे भी कुछ वीडियोस अभी डाल रहे हैं और उसमें YouTube के डिस्क्रिप्शन में हम वो लिंक भी दे देंगे ऐप का, तो बच्चा इसको फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकता है। नॉर्मली ऐप में आप कभी जाते हैं तो इनके कोई भी आप कोर्स लेते हैं किसी भी बड़ी कंपनी का, तो वहाँ आपको सब्सक्रिप्शन चार्जेस और पैसा देना पड़ता है। बट हमने सिर्फ बच्चों के फ़ायदे के लिए, चाहे बच्चा अमीर हो या गरीब हो, कोई भी बीमारी उनको अमीरी गरीबी देख के नहीं आती, तो हमने ये फ्री रखा है ताकि बच्चा पैसे को देख के कल को बीमारी के चपेट में ना आ जाए।
ये यहाँ पर जो आपका ऐप है, यहाँ पर क्लासेस लाइव मिलेंगी या ये रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे यहाँ पर?
हम आ, हमारे जो करंट बच्चे होते हैं, जब हम उनको पढ़ाते हैं तो वो जो लाइव क्लासेस होती हैं उनको हम हमारे सिस्टम के द्वारा रिकॉर्ड कर लेते हैं, ताकि कभी बच्चे को कोई हेल्थ इशू हो या एक्सीडेंटल कोई कंसर्न हो जाए तो इन्हीं लेक्चर को वो घर बैठे देख सके। इन्हीं लेक्चर का प्रयोग हम अब करेंगे। अभी करंटली भी हमारी टीम रिकॉर्ड कर रही है लेक्चर, ताकि जो हमारे करंट अभी जो बोर्ड्स के एग्ज़ाम हुए हैं, जो नए पैटर्न आ रहे हैं, सीबीएसई के सैम्पल पेपर जो आए हैं, उसके आधार पे अभी नए करंट में भी रिकॉर्डिंग हो रही है जो हम बच्चों को देंगे। तो अगर मैं आपको कहूँ तो ये रिकॉर्डेड लेक्चर होंगे, बट ये करंट सेशन के होंगे, ये ओल्ड लेक्चर्स नहीं होंगे।
तो कोरोना वायरस से निपटने के लिए जो महामारी जिस तरीके से वायरस पूरी दुनिया में फैल रहा है, उससे निपटने के लिए कोचिंग संस्थानों ने भी कमर कस ली है कि बच्चों की पढ़ाई किसी भी तरीके से ना रुके। जो खास तौर पर डिजिटल इंडिया को बढ़ाने की जो मुहिम है, जिस तरीके के कैंपेन है, एप्लीकेशन पर लेक्चर को तैयार किया जा रहा है, पाठ्यक्रम के अंदर बच्चों को किसी प्रकार की बाधा ना आए, कोचिंग खुली हो चाहे नहीं खुली हो, लेकिन घर पर किसी भी वक्त कहीं पर भी बच्चा पढ़ाई कर सकता है। ये जो अभियान इस वक्त कोरोना वायरस के दौरान निकल के सामने आया, ये कहीं ना कहीं बाकी के बच्चों के लिए भी आ, मील का पत्थर साबित हो सकता है। कैमरा पर्सन राजवीर के साथ सुशील पाल, MTTV India, Ajmer.